Hello and welcome, great online academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है एम डी समी। आज के सेशन में हम लोग current affairs के प्रैक्टिस सेट फाइव को करेंगे। जितने भी आपके current affairs के टॉपिक्स हैं, चाहे वो ट्वेंटी ट्वेंटी के हो चाहे वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के हो, सारे टॉपिक्स आपके प्रैक्टिस सेट के रूप में कवर किया जाएगा। हमारे टीम की यही कोशिश होती है कि आपका कम से कम टाइम जाए और कम टाइम में ज़्यादा कंटेंट्स को हम प्रोवाइड करें। तो आप लोग को प्रैक्टिस लगातार करना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए हम लोग आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, Who has recently appointed the head of the National Human Rights Commission? Hindi के बच्चों के लिए, हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है अरुण मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, Lieutenant General Pradeep Chandran Nair appointed as the Director General of dash. Lieutenant General Pradeep Chandran Nair को डैश के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। इसका आंसर है असम राइफल्स। अगला क्वेश्चन है, Who has been appointed as the Vice Chief of Indian Air Force? Hindi के बच्चों के लिए, भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है एयर मार्शल संदीप सिंह। अगला क्वेश्चन है, Recently who has won the International Booker's Prize two thousand twenty one? Hindi के बच्चों के लिए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज दो हज़ार इक्कीस किसने जीता है? इसका आंसर है डेविड डियोपो। अगला क्वेश्चन है, Which among the following is the theme for two thousand twenty one World Environment Day? Hindi के बच्चों के लिए, निम्नलिखित में से कौन सा दो हज़ार इक्कीस विश्व पर्यावरण दिवस का विषय है? इसका आंसर है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन, पारिस्थितिकी तंत्र बहाली। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे से आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं, इसी तरीके से आप लोग अटेम्प्ट करते रहिए। अगला क्वेश्चन है बच्चों, Who has been recently elected as the President of U N General Assembly? Hindi के बच्चों के लिए, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? इसका आंसर है अब्दुल्ला शाहिद। अगला क्वेश्चन है, Novak जोकोविच won his nineteenth Grand Slam title by winning the French Open two thousand twenty one. How many times has he won the French Open? Hindi के बच्चों के लिए, नोवाक जोकोविच ने दो हज़ार इक्कीस फ्रेंच ओपन जीतकर अपना उन्नीसवां ग्रैंड स्लैम खिताब जीता। उन्होंने कितनी बार फ्रेंच ओपन जीता है?
इसका आंसर है टू, दो। अगला क्वेश्चन है, Minister for Road Transport and Highways and Micro Small and Medium Enterprises Nitin Gadkari has said that the centre's target is to reduce road accident deaths by fifty percent by dash. Hindi के बच्चों के लिए सड़क परिवहन और राजमार्ग और सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि केंद्र का लक्ष्य सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों को पचास परसेंट डैश तक कम करना है। इसका आंसर है दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस। अगला क्वेश्चन है, Who won the women's singles title of French Open दो हज़ार इक्कीस? हिंदी के बच्चों के लिए फ्रेंच ओपन दो हज़ार इक्कीस का महिला एकल खिताब किसने जीता? इसका आंसर है बारबोरा क्रेजिस्कोवा। अगला क्वेश्चन है, Which of the following has recently launched the Report It Do Not Share It campaign? Hindi के बच्चों के लिए निम्नलिखित में से किसने हाल ही में Report It Not Share It अभियान शुरू किया है? इसका आंसर है फेसबुक। अगला क्वेश्चन है, Which of the following is often referred as the banana city of India? Hindi के बच्चों के लिए निम्नलिखित में से किसे अक्सर भारत का बनाना शहर कहा जाता है? इसका आंसर है जलगांव। अगला क्वेश्चन है, What is the theme of this year's International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking? Hindi के बच्चों के लिए नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय क्या है? इसका आंसर है Share drug facts to save life, जीवन बचाने के लिए दवा तथ्य साझा करें। अगला क्वेश्चन है, Which city was judged the best in India Smart Cities Award दो हज़ार इक्कीस? हिंदी के बच्चों के लिए इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड दो हज़ार इक्कीस में किस शहर को सर्वश्रेष्ठ माना गया है? इसका आंसर है हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है, Who became the first Indian female swimmer to qualify for Tokyo Olympics? Hindi के बच्चों के लिए टोक्यो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला तैराक कौन बनी? इसका आंसर है माना पटेल। अगला क्वेश्चन है, Who became the highest leading run scorer in women's international cricket? Hindi के बच्चों के लिए महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली खिलाड़ी कौन बनी?
इसका आंसर है मिताली राज। बहुत अच्छे बच्चों, इसी तरीके से आप लोग को प्रैक्टिस करना है। बहुत अच्छे से आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं तो लगातार प्रैक्टिस करते रहिए। अगला क्वेश्चन है बच्चों, Who became the second Indian born woman to fly into space? Hindi के बच्चों के लिए, अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली दूसरी भारतीय मूल की महिला कौन बन गई? इसका आंसर है सिरिसा बंदला। अगला क्वेश्चन है, Who has become the first Indian jury member for shooting at Tokyo Olympics? Hindi के बच्चों के लिए, टोक्यो ओलंपिक्स में निशानेबाजी करने वाले पहले भारतीय जूरी सदस्य कौन बने हैं? इसका आंसर है पवन सिंह। अगला क्वेश्चन है, China has reclassified which of the following from endangered to vulnerable status? Hindi के बच्चों के लिए, चीन ने निम्नलिखित में से किसे संकटापन्न स्थिति में सुभेद्य स्थिति में पुन, पुनर्वर्गीकृत किया है? इसका आंसर है विशाल पांडा, जायंट पांडास। अगला क्वेश्चन है, India's first cryptogamic garden was inaugurated in which state? Hindi के बच्चों के लिए, भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया था? इसका आंसर है उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है, Which one of the following railway station was renamed as Banaras? Hindi के बच्चों के लिए, निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस कर दिया गया? इसका आंसर है मंडुआ डी। I hope सभी बच्चों ने बहुत ही अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। इसी तरीके से आप लोग को लगातार प्रैक्टिस करते रहना है। हमारे टीम के द्वारा लगातार आपको अपडेट्स दिए जाएंगे। जितने भी कंटेंट्स हैं सारे टॉपिक्स को आपको प्रैक्टिस सेट के रूप में दिया जाएगा ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकें और अच्छा स्कोर कर सकें अपने एग्जाम में। इसके आप नोट्स बना लीजिए या हमारे PDF को फॉलो कीजिए। PDF आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।